हेलो दोस्तों, welcome back to my channel, जहां हम वेरियस एशियन ड्रामास के स्टोरी लाइन के बारे में बात करते हैं। आज हम एक क्यूट और funny Chinese drama falling in love के बारे में बात करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE karein. सबसे पहले हम मिलते हैं शियाओ नियान से, जो एक यूनिवर्सिटी स्टूडेंट है और खाना बनाना बहुत पसंद करती है। शियाओ नियान सोचती है कि खाने से किसी भी आदमी का दिल जीता जा सकता है, पर एक दिन वो अपनी बॉयफ्रेंड लिन रुई को चीट करते हुए देखकर बेहोश हो जाती है और उसे हॉस्पिटल में लिया जाता है। वहाँ वो अपने बचपन की दोस्त यान यू को देखती है। फ्लैशबैक में हम देखते हैं कि एलिमेंट्री स्कूल में जब शियाओ नियान अपने एग्जाम का ग्रेड चेंज की थी अपने मॉम के डर से, तो यान यू ये शियाओ नियान के पेरेंट्स को बता दिया था, जिसके कारण उसे पनिश किया गया था। इसके बाद हाई स्कूल में जब शियाओ नियान एक शॉर्ट स्कर्ट पहन के स्कूल गई थी, तो यान यू उनके स्विमिंग क्लास के दौरान लड़कियों के चेंजिंग रूम में जाकर वहाँ शियाओ नियान की स्कर्ट लेकर एक हाफ पैंट रख दिया था। और एक बार यान यू शियाओ नियान को एक लव लेटर दिया था और बोला था कि जिसने वो लव लेटर लिखा था वो चाहता था कि शियाओ नियान स्कूल के बाद स्कूल यार्ड में उस लड़की से मिले, पर वहाँ शियाओ नियान से मिलने कोई नहीं आया था। जब हॉस्पिटल में शियाओ नियान से मिलने उसकी फ्रेंड और रूममेट आई मेंग आती है तो शियाओ नियान उसे बोलती है कि लिन रुई उसे चीट करके रन रन को डेट कर रहा था। इसके बाद शियाओ नियान एक एड पोस्ट करती है एक हैंडसम बॉयफ्रेंड के लिए और कुछ अजीब लड़के उसे मिलने आते हैं उस पोजीशन के लिए और उन्हें रिजेक्ट कर दिया जाता है। आई मेंग वहाँ से चले जाने के बाद यान यू शियाओ नियान से मिलने आता है बॉयफ्रेंड पोजीशन के इंटरव्यू के लिए और शियाओ नियान उसे रिजेक्ट करके वहाँ से भाग जाती है। जब शियाओ नियान अपने काम पे जाती है तो खाना सर्व करने के समय वो अपने एक्स बॉयफ्रेंड लिन रुई को उसके करंट गर्लफ्रेंड रन रन के साथ देखती है। तभी वहाँ यान यू आता है और शियाओ नियान का बॉयफ्रेंड बनने का एक्टिंग करता है। उन दोनों को एक साथ देखकर रन रन इरिटेट हो जाती है और वहाँ से रन रन और लिन रुई चले जाते हैं। जब शियाओ नियान आई मेंग से मिलती है तो वो उसे सब बोल देती है और सोचती है कि यान यू उससे इतनी अच्छी तरीके से पेश क्यों आ रहा था। फ्लैशबैक में हम देखते हैं कि रेस्टोरेंट में शियाओ नियान को पता चला था कि रन रन यान यू को एक समय पे बहुत पसंद करती थी और यान यू ने उसे पब्लिकली रिजेक्ट कर दिया था और इसीलिए यान यू को लगा था कि वो इस पार्ट टाइम बॉयफ्रेंड जॉब के लिए परफेक्ट चॉइस था। यान यू ने कहा था कि उसके पेरेंट्स छः महीने के लिए अब्रॉड जा रहे थे, तो अगर शियाओ नियान उसके लिए खाना बना देती है तो वो उसकी हेल्प करेगा। शियाओ नियान राजी हो जाती है। इसके बाद एक दिन शियाओ नियान बहुत ड्रिंक करती है। अगले दिन जब वो रेस्टोरेंट में जाती है तो वहाँ उसे उसकी बॉस से पता चलता है कि वो पिछली शाम को काफ़ी ड्रिंक की थी और रेस्टोरेंट को काफ़ी गंदा भी कर दी थी। शियाओ नियान को याद नहीं आता है कि वो ड्रिंक किसके साथ की थी। वहाँ यान यू शियाओ नियान से मिलने आता है काम करते करते शियाओनियान को अपनी एक्स बॉयफ्रेंड लिनरुई की याद आ जाती है और वो यानयू को बोलती है कि वो उस दिन उसके लिए खाना नहीं बना पाएगी। रास्ते पे जब शियाओनियान रान रान से मिलती है तो वो पूछती है कि क्या वो पिछली रात उसके साथ थी। रान रान हंस के बोलती है कि क्या शियाओनियान का दिमाग खराब हो गया था। उसे पता चलता है कि यानयू शियाओनियान का ख्याल रखा था पिछली शाम को। शियाओनियान को अचानक याद आ जाता है कि वो यानयू के साथ थी लास्ट इवनिंग और वो वापस जाते समय रान रान और लिनरुई से भी मिले थे। रास्ते पे चलते चलते वो यानयू से टकरा जाती है और वो गिर के बेहोश हो जाती है और उसे चोट भी लग जाती है। इसके बाद एक दिन शियाओनियान यानयू को उसके बास्केटबॉल मैच पे सपोर्ट करने जाती है, पर जब शियाओनियान को वहाँ चोट लग जाती है तो यानयू उसे वहाँ से लेके अपने घर चला जाता है। वहाँ वो शियाओनियान को उसके लिए खाना बनाने के लिए बोलता है। खाना बनाने के समय जब शियाओनियान हर्ट हो जाती है तो यानयू उसकी उंगली पे मेडिसिन लगाता है और शियाओनियान ब्लश करने लगती है। जब यानयू उसके और पास आता है तो शियाओनियान अपनी आंखों को बंद कर देती है और यानयू बोलता है कि क्या वो सोच रही थी कि वो उसे किस करेगा। शियाओनियान गुस्सा हो जाती है और बोलती है कि खाना यानयू बनाएगा और वो सिर्फ उसे इंस्ट्रक्ट करेगी। यानयू का बनाया गया खाना जल जाता है और वो उसे खा नहीं पाते हैं। शियाओनियान यानयू को अपने साथ कॉलेज के एक इवेंट में जाने के लिए बोलती है क्योंकि वहाँ लिन रुई और रान रान भी जाने वाले थे। इनिशियली यानयू उसे रिफ्यूज कर देता है, पर जब वो उन कपल आउटफिट्स को देखता है जो शियाओनियान ऑनलाइन उनके लिए सिलेक्ट की थी तो वो उसके साथ इवेंट में जाने के लिए राजी हो जाता है। इवेंट में जाने के बाद वो देखते हैं कि लिनरुई और रानरन भी उन सेम डिज़ाइन के कपड़ों में आए थे जो शियाओनियान और यानयू पहन के गए थे। इवेंट के दौरान लिनरुई यानयू और शियाओनियान को एक दूसरे का ख्याल रखते हुए देखता है। लिनरुई शियाओनियान को बोलता है कि उसे पता है शियाओनियान यानयू को डेट कर रही थी लिनरुई से बदला लेने के लिए। शियाओनियान बोलती है कि क्योंकि उनका ब्रेकअप हो चुका था तो वो किसको डेट करती है उससे लिनरुई का कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। शाम को वो सब गेम्स खेलते हैं और शियाओनियान काफी ड्रिंक कर लेती है। वापस जाने के समय शियाओनियान बहुत अपसेट होकर चिल्लाने लगती है और कोई उन पे पानी फेंकता है। यानयू उसे अपने घर ले जाता है और उसे कुछ साफ कपड़े देके चेंज करने के लिए बोलता है। शियाओनियान कपड़े चेंज करके वहाँ सो जाती है। अगली सुबह उठने के बाद वो देखती है कि यानयू को बुखार आया था और वो यानयू का ख्याल रखती है। जब यानयू को होश आता है तो वो शियाओनियान को अपने पास देखकर खुश हो जाता है। इसके बाद एक दिन शियाओनियान और उसकी रूममेट्स लड़के और प्यार को लेके डिस्कस करते हैं और शियाओनियान यानयू के बारे में सोचती रहती है। शियाओनियान यानयू के लिए काफ़ी कुछ कुक करती है। दूसरी तरफ यानयू और उसकी सीनियर मैथमेटिक्स कंपटीशन के बारे में डिस्कस करते हैं। तभी वहाँ एक लड़की एक गिफ्ट लेके आती है और यानयू को I like you बोलती है। यानयू की सीनियर उस लड़की को बोलती है कि यानयू किसी और को पसंद करता है और ये सुन के वो लड़की रोते हुए वहाँ से चली जाती है। शियाओनियान भी ये देख लेती है। वो यानयू को बोलती है कि उन्हें अपना कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर देना चाहिए और बोलती है कि अगले दिन शाम को अगर यानयू फ्री रहे तो वो एक फेयरवेल पार्टी कर सकते हैं और ये बोल के वहाँ से चली जाती है। यानयू की सीनियर यानयू को बोलती है कि शियाओनियान शायद उन दोनों को मिसअंडरस्टैंड की थी और यानयू को शियाओनियान की मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्लियर करने के लिए बोलती है। यानयू उन्हें उसकी हेल्प करने के लिए बोलता है। यानयू और उसकी सीनियर आई मेंग और शियाओनियान से मिलते हैं फेयरवेल पार्टी करने। पार्टी के दौरान यानयू की सीनियर यानयू और शियाओनियान के बिहेवियर से इरिटेट हो जाती है और उन दोनों को अपने मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्लियर करके एक दूसरे को अपने फीलिंग्स बताने के लिए बोलती है। आई मेंग और यानयू की सीनियर वहाँ से चले जाने के बाद यानयू शियाओनियान को I like you बोलता है और ये सुन के वो खुश हो जाती है। फ्लैशबैक में हम देखते हैं कि जब बचपन में वो मिले थे तो यानयू देखा था कि शियाओनियान बहुत ही बुद्धू थी और वो यानयू को बोल दी थी कि वो अपने एग्ज़ाम में मिली हुई मार्क्स को चेंज कर देगी। यानयू ये शियाओनियान के पेरेंट्स को बोल दिया था ताकि शियाओनियान अपनी पढ़ाई की तरफ़ और ध्यान दे, पर शियाओनियान को ये करने के लिए उसके पेरेंट्स पनिश किए थे। हाई स्कूल में यानयू जब देखा था कि शियाओनियान शॉर्ट स्कर्ट पहन के स्कूल आई थी तो वो चुपके से उससे स्वैप कर दिया था ताकि शियाओनियान को कोई पनिशमेंट ना मिले स्कूल से। जो लव लेटर उसने शियाओनियान को दिया था, वो उसने इसीलिए दिया था ताकि वो शियाओनियान से मिलके उसे अपने साथ सेम यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए बोल पाए। पर स्कूल के बाद दोनों मीटिंग लोकेशन में जाके भी एक दूसरे को नहीं देख पाए थे और शियाओनियान को लगा था कि यानयू उसके साथ मज़ाक किया था। दोनों एक ही यूनिवर्सिटी में किसी तरह एडमिशन ले लिए थे, पर जब यानयू शियाओनियान को अपनी फीलिंग्स बोलने के लिए गया था तो वो शियाओनियान और लिनरुई को एक साथ देख लिया था। और इसीलिए वो शियाओनियान को अपनी फीलिंग्स के बारे में नहीं बोल पाया था। पर जब यानयू शियाओनियान का बॉयफ्रेंड पोजीशन का जॉब का ऐड देखा था तो वो ठान लिया था कि वो शियाओनियान को अपने पास लाने की अपॉर्चुनिटी नहीं गवाएगा। इसलिए यानयू ने शियाओनियान से एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाया था, जिसमें लिखा था कि शियाओनियान उसके लिए खाना बनाएगी और यानयू उसका बॉयफ्रेंड बनने का एक्टिंग करेगा और जो भी ये कॉन्ट्रैक्ट टाइम से पहले तोड़ेगा, उसे दूसरी पार्टी का खाना अगले एक साल के लिए स्पॉन्सर करना पड़ेगा। यानयू शियाओनियान के लिए फूल लेके जाता है और क्लास में भी उसे घूरता रहता है। जब यानयू देखता है कि शियाओनियान की तबीयत ठीक नहीं है तो वो कभी उसके लिए गर्म कपड़े और कभी गर्म पानी लेके जाता है। वो दोनों ये समझ जाते हैं कि वो दोनों एक दूसरे की तरफ़ काफ़ी अनकंफर्टेबल हो गए थे और ये डिसाइड करते हैं कि वो पहले एक दूसरे को जैसे ट्रीट करते थे, वैसे ही ट्रीट करेंगे। दूसरी तरफ़ लिनरुई रान रान को इंडिफरेंटली ट्रीट करने लगता है, क्योंकि उसे पता चल गया था कि रान रान एक समय पे यानयू को बहुत पसंद करती थी। रान रान उसे समझाने की कोशिश करती है कि वो अब लिन रुई को पसंद करती है, पर लिन रुई उसे इग्नोर करता है और रान रान वहाँ से चली जाती है। जब आई मेंग को पता चलता है कि यानयू और शियाओनियान अभी तक एक दूसरे को किस नहीं किए थे, तो वो शियाओनियान को कुछ आइडियाज़ देती है और शियाओनियान उन्हें इम्प्लीमेंट करने के बाद भी यान यू ये नोटिस नहीं करता है और उसके प्लान्स फेल हो जाते हैं। एक दिन लिन रुई और उसके दोस्त शियाओनियान को रेस्टोरेंट में काम करते हुए देखते हैं। लिन रुई का दोस्त बोलता है कि शियाओनियान और यान यू उनके यूनिवर्सिटी के मॉडल कपल बन चुके हैं। लिन रुई शियाओनियान के पास जाता है और रेस्टोरेंट का दरवाज़ा बंद कर देता है ताकि शियाओनियान बाहर ना जा पाए। वो शियाओनियान से बोलता है कि उसने रान रान से ब्रेकअप कर लिया है और शियाओनियान को उसे एक और चांस देने के लिए बोलता है। बाहर यान यू शियाओनियान को चिल्लाते हुए सुनता है और वो दौड़ते हुए अंदर जाता है। रान रान भी वहां पहुंच जाती है। वो दोनों शियाओनियान को लिन रुई के ऊपर चिल्लाते हुए देखते हैं। बाहर जाने के बाद रान रान शियाओनियान से माफ़ी मांगती है उसे हमेशा इतनी बुरी तरीके से ट्रीट करने के लिए। शियाओनियान उसे बोलती है कि वो लिन रुई और रान रान के बीच कभी भी आने की कोशिश नहीं की थी और रान रान को लिन रुई को थोड़ा टाइम देने के लिए बोलती है। इसके बाद शियाओनियान को उसके रूममेट्स रेडी करवाते हैं क्योंकि वो यानयू से मिलने जाने वाली थी यानयू के बर्थडे के लिए। शियाओनियान यानयू से मिलके उसे हैप्पी बर्थडे विश करती है। जब वो खाना बनाने जाती है तो देखती है कि वो गैस टैंक लाना भूल गई थी। जब वो अपनी लाई हुई आइसक्रीम केक निकालती है तो वो देखती है कि केक पिघल चुकी थी। जब वो रेडियो चलाने की कोशिश करती है क्योंकि उसने रेडियो पे एक गाना यान यू के लिए रिक्वेस्ट की थी तो रेडियो किसी कारण नहीं चलता है। इससे शियाओनियान काफ़ी इरिटेट हो जाती है। यान यू बोलता है कि उन्हें उसके घर जाके बर्थडे सेलिब्रेट करना चाहिए, पर दरवाज़ा लॉक होने के कारण वो बाहर नहीं जा पाते हैं। वो दोनों पूरी रात एक साथ वहां गुजारते हैं और यान यू शियाओनियान को उस सब के लिए thanks बोलता है जो शियाओनियान उसके लिए प्रिपेयर की थी। अगली सुबह वो दोनों एक साथ सनराइज देख के खुश हो जाते हैं और सिक्योरिटी गार्ड वहां आने के बाद उन्हें पता चलता है कि उन्हें एक बटन प्रेस करना था दरवाज़ा खोलने के लिए। इसके बाद यान यू शियाओनियान को उसकी पढ़ाई में हेल्प करता है एग्जाम्स के लिए। एग्जाम्स के बाद एक दिन लिनरुई और रानरान एक दूसरे को रास्ते पे देखते हैं। लिनरुई रानरान से पूछता है कि क्या उसकी कोई स्पेशल प्लान्स है इस समर के लिए। रानरान उसे नहीं बोलती है और दोनों स्माइल करते हैं। आई मेंग सीढ़ियों से नीचे जाने के समय एक लड़के से मिलती है। यानयू शियाओनियान के घर जाता है उसके साथ। वहाँ खाना खाने के समय यानयू वो ड्रिंक पी लेता है जो जियाओनियान के डैड उसे ऑफर किए थे। जब शियाओनियान की मॉम उससे पूछती है कि क्या यानयू की कोई गर्लफ्रेंड है तो यानयू बोलता है कि वो शियाओनियान को पसंद करता है और पूछता है कि क्या वो उसे डेट कर सकता है। ये सुन के शियाओनियान के पेरेंट्स खुश हो जाते हैं। शियाओनियान की मॉम बोलती है कि वो हमेशा चाहती थी कि शियाओनियान और यानयू एक दूसरे को पसंद करे। तो कहानी की हैप्पी एंडिंग यही हो जाती है। अगर आपको ये video अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे LIKE और SHARE कीजिए। Channel को SUBSCRIBE करना ना भूलें और bell icon को press कीजिए नोटिफिकेशन के लिए वीडियोस के बारे में। फिर मिलेंगे एक नए video के साथ, तब तक टेक केयर।